Hello my dear students, I am Harsh Behari Srivastava, law experts, Pariksha refresher online law classes from Allahabad. Dear student, वकीलों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी और खुशखबरी दिया है अधिवक्ताओं को रेल मंत्रालय ने, और रेलगाड़ियों में यात्रा करने के लिए वकीलों के जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा पहचान पत्र होता है उसको आईडी प्रूफ के रूप में मान्यता दे दी गई है। वकीलों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। उनके बार काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा दिए गए पहचान पत्र को, उनके आईडी प्रूफ को रेलगाड़ी में यात्रा के दौरान मान्यता प्रदान कर दी गई है। आज इस वीडियो में हम आप लोग को पूरा इसका डिटेल बताएंगे, आपको ब-, ब-, किस हाई कोर्ट का डिसीजन है और किन आ, क्या नाम है न्यायालय के अधिवक्ताओं को इसकी मान्यता दी गई है। सारी बातें आप लोग को एक एक करके इस वीडियो में हम आप लोग को लास्ट तक बताएंगे। जिन लोगों ने अभी तक Pariksha refresher YouTube channel subscribe नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। देखिए, Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल एक ऐसा चैनल है कि आप उसको अगर सब्सक्राइब कर लेते हैं, जितने भी लीगल इवेंट्स हैं वो सारे लीगल इवेंट्स आपको आपके सिस्टम पर तुरंत इंडिकेट होने लगेगा कि Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल का कोई वीडियो रेडी हो गया है जो आपके सिस्टम पर आने वाला है। इसमें आप लोग को जुडिशरी के वैकेंसी के बारे में, apo के वैकेंसी के बारे में, एग्जामिनेशन के डेट के बारे में, एग्जामिनेशन होने के बाद उसके पेपर को एनालाइज किया जाता है आपके साथ, एक कट ऑफ बताया जाता है और Pariksha Refresher का जो भी कट ऑफ होता है वो लगभग लगभग सही जाता है। इसके बाद आप लोग का जो student Pariksha refresher online law classes से सेलेक्ट होते हैं उनसे आप लोग को मिलवाया जाता है। चैनल पर ढेर सारे सुपर स्पेशलिस्ट आते हैं, जजेस आते हैं, लोक सेवा आयोग के रिटायर्ड मेंबर्स आते हैं, जो सेलेक्टेड स्टूडेंट है वो आते हैं। और आप देखिए बिहार में जो 55 स्टूडेंट apo में सेलेक्ट हुए वो सारे स्टूडेंट एक एक करके Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल पर आए। तो एक बार आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको पूरे समय के लिए हर समय आपको, अ, वीडियो ऑटोमेटिक मिलता रहेगा आपके सिस्टम पर। चलिए डियर स्टूडेंट, रेडी हो जाइए आप लोग। आज का जो हम लोग का टॉपिक है, वकीलों के लिए खुशखबरी, बार काउंसिल का कार्ड होगा आईडी प्रूफ। देखो डियर स्टूडेंट, ये आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। देखो ये हम आप लोग के लिए पढ़ते जा रहे हैं, बताते जा रहे हैं। देश भर के वकीलों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। अब वे रेलगाड़ी में यात्रा के दौरान अपने फोटो पहचान पत्र, पत्र को बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा जारी I card को दिखा सकते हैं।
रेल मंत्रालय ने इसे आईडी प्रूफ के रूप में मान्यता दे दी है। रेलवे के सूचीबद्ध आईडी प्रूफ नहीं होने पर यात्री बगैर बगैर माना, टिकट माना जाता है। जो रेल मंत्रालय है उसने रेलवे के टिकट के लिए कुछ ही चीज़ों को आईडी प्रूफ बनाया है। उसमें अभी तक एडवोकेट के जो बार काउंसिल के पहचान पत्र होते थे उसको नहीं था, लेकिन अब उसको मान्यता दे दिया गया है और ये मान्यता देने का श्रेय जाता है केरल हाई कोर्ट को, और केरल हाई कोर्ट के द्वारा दिए गए डिसीजन को सबसे पहले इसको माना रेल मंत्रालय ने। और रेल मंत्रालय ने अपने सत्रह जोनल रेलवे को निर्देश दिया कि जो भी एडवोकेट अगर काउंटर से टिकट लेते हैं, रिजर्वेशन कराते हैं, चाहे वो स्लीपर स्लीपर क्लास का हो, चाहे ए सी वन का हो, ए सी टू का हो, ए सी थ्री का हो, अगर वो बार काउंसिल ऑफ इंडिया का अपना पहचान पत्र दिखा देते हैं तो वो आईडी प्रूफ मान लिया जाएगा। ये वकीलों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आई है। देखिए, इसमें जो केरल हाई कोर्ट के आदेश के बाद बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा वकीलों को जारी होने वाले फोटो युक्त पहचान पत्र को मान्यता दे दी गई है, ठीक। इसलिए ट्रेन में सफ़र के दौरान वकीलों के आईडी कार्ड को आईडी प्रूफ माना जाएगा। उनको बगैर टिकट के आधार पर किराया अथवा जुर्माना नहीं लिया जाएगा। रेलवे के इस फैसले से चाहे वो सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते हो, चाहे वो किसी हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हो, चाहे वो किसी सेशन कोर्ट में प्रैक्टिस करते हो, चाहे वो किसी तहसील में प्रैक्टिस करते हो, सभी एडवोकेटों को जिनको कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया का पहचान पत्र मिला है, इसकी सुविधा, इसकी क्या नाम है, फैसिलिटी उनको अब मिलने लगेगी। रेलवे के टिकट पर काउंटर पर बुकिंग के समय यात्री को अपना आईडी प्रूफ मांगा जाता है, ताकि जो लोग क्या करते हैं, टिकट की ब्लैक मार्केटिंग करते हैं, उनको रोका जा सके। तो रेलवे ने क्या किया है कि आईडी प्रूफ मांगता है, और आईडी प्रूफ जो है, चाहे वो स्लीपर का टिकट हो, चाहे वो ए सी वन का हो, ए सी टू का हो, ए सी थ्री का, सभी के लिए ये ये अनिवार्य कर दिया गया है। और इसका मकसद है रेल टिकट की होने वाली कालाबाजारी को रोकना। बहुत अच्छा है ये रेलवे का क्या नाम है, डिसीजन है। और ये ध्यान रखिएगा, रेलवे इसके लिए जो मान्यता प्राप्त आईडी प्रूफ में देता है, मतदाता पहचान पत्र, passport, PAN card, driving licence, केंद्र व राज्य सरकार का फोटो पहचान पत्र, मान्यता प्राप्त स्कूल कॉलेजेस का फोटो पहचान पत्र, आधार कार्ड, फोटो युक्त बैंक का पासबुक, राष्ट्रीय बैंकों के क्रेडिट कार्ड फोटो युक्त, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम के फोटो पहचान पत्र, जिला प्रशासन, नगर निगम, नगर परिषद व पंचायत के फोटो पत्र। इसके साथ साथ अब मान्यता दे दिया बार काउंसिल ऑफ इंडिया की ओर से वकीलों को जारी होने वाला फोटो युक्त पहचान पत्र। ये जितने अभी हमने आपको बताया, अगर ये पहचान पत्र रहेगा तभी आपका रेलवे का टिकट रेलवे के काउंटर से बुक होगा, अन्यथा आपका टिकट बुक नहीं होगा। ये अधिवक्ता बंधुओं के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। उनका जो वोटर का फोटो युक्त पहचान पत्र है उसको मान्यता दे दी गई। तो डियर स्टूडेंट, ये आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं। तो आपको याद क्या करना है, केरल हाई कोर्ट, केरल के हाई कोर्ट ने यह डिसीजन दिया था कि जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया से मान्यता प्राप्त पहचान पत्र रखने वाले एडवोकेट हैं, उनके पहचान पत्र को आइडेंटिफाई, जो उनका आइडेंटिटी कार्ड है, पहचान युक्त प्रमाण पत्र है, उसको आईडी प्रूफ माना जाए। तो रेलवे, रेल मंत्रालय ने इसको स्वीकार कर लिया। ठीक, अब रेल मंत्रालय ने अपने सत्रह जो उनके जोनल है, जोनल रेलवे हैं, जैसे नॉर्दर्न रेलवे है, एनसीआर का रेलवे है, वेस्टर्न रेलवे है, साउथ रेलवे है, मतलब जितने उनके जोनल है उनके महाप्रबंधक जो जीएम होते हैं उनको निर्देश दे दिया है कि आप लोग अपने अपने रेलवे स्टेशन पर जो भी बुकिंग करने वाले लोग हैं, कर्मचारी हैं, उनको यह बता दें कि अगर कोई एडवोकेट आता है अपना रेलवे का रिजर्वेशन कराने और बार काउंसिल ऑफ इंडिया का अपना कार्ड पहचान पत्र प्रस्तुत करता है तो उससे कोई भी आईडी अलग से नहीं मांगी जाएगी, बल्कि वो अब ये आईडी उसकी मान्यता प्राप्त हो जाएगी। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो डियर स्टूडेंट, Pariksha Refresher Law Classes अपने अधिवक्ता बंधुओं से ये उम्मीद करता है कि इतनी खुशखबरी के अवसर पर इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स लिखें और इस वीडियो को शेयर करें, अधिक से अधिक लोगों को इसकी जानकारी मिले। एक और हम अपने Law के स्टूडेंटों से, अधिवक्ता बंधुओं से अपील करना चाहते हैं कि जो आप लोग नया बैच पूछते हैं दीपावली के पहले से, नया बैच आप लोग के लिए स्टार्ट हो रहा है 11 नवंबर 2024। 11 नवंबर 2024 से आप लोगों के लिए नया बैच स्टार्ट हो रहा है। ये बैच जो होगा वो जुडिशरी का होगा, चाहे वो लोअर जुडिशरी हो चाहे हायर जुडिशरी हो। इसके साथ साथ apo का आप लोग के लिए बैच होगा। जो लोग जुडिशरी और हायर जुडिशियल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जो क्लास का टाइम है वो थ्री आवर्स है। जो apo की तैयारी कर रहे हैं उनके दो घंटे की क्लास है। इसमें आप लोगों को लाइव क्लास मिलेगी, रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा और साथ साथ आप लोगों को इसमें जो एडमिशन लेंगे प्रिंटेड नोट्स मिलेगा। और देखो डियर स्टूडेंट, ध्यान रखिए, ये जो ऑनलाइन क्लासेस है ये आप लोगों के लिए बहुत ही नॉमिनल फीस पर चलाई जाती है ताकि हर स्टूडेंट इससे जुड़ सके। आप लोगों को इंस्टॉलमेंट की भी सुविधा दी जाती है ताकि कोई स्टूडेंट इसलिए क्लास न कर पाए कि धन का अभाव है। समय का तो कोई अभाव नहीं होता स्टूडेंट के पास, समय तो बहुत होता है, लेकिन वो स्टूडेंट जो दबे हैं, कुचले हैं, जो गरीब हैं, निर्धन हैं, जिनके पास आय के स्रोत नहीं, जिनके माता पिता के पास आय के प्रॉपर स्रोत नहीं है, या जो हमारे जूनियर अधिवक्ता होते हैं जिन्होंने वकालत की शुरुआत किया है, जहां पर अभी उनको इतनी क्या नाम है पैसे नहीं मिलते कि वो फीस वगैरह को प्रॉपर जमा कर पाए, उन सभी को ध्यान में रखते हुए बहुत ही नॉमिनल फीस पर और इंस्टॉलमेंट पर यह सुविधा प्रोवाइड कराई जा रही है। कैसे ले एडमिशन? तो आप देखिए स्क्रीन पर दो नंबर शोर कर रहा है, nine double zero five zero seven eight six nine one, nine double zero five zero seven eight six nine one और दूसरा नंबर है nine three three five one four four two six five. इनमें ये दोनों व्हाट्सअप नंबर है। इनमें से किसी भी नंबर पर आपको क्या करना है, अपना आधार कार्ड भेजकर और ये लिख देना है कि मुझे लोअर जुडिशरी में क्लास लेना है, मुझे हायर जुडिशल की क्लास करना है, मुझे apo की क्लास करना है। तो जब आपका आ जाएगा तो कोचिंग का क्यूआर कोड जाएगा जिसमें आप प्रिस्क्राइब फीस को जमा करेंगे, फिर आपको गूगल मीट पर क्लास मिलना शुरू हो जाएगी। तो जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं वो अपना इनरोलमेंट करा लेंगे ताकि जब 11 तारीख से क्लास स्टार्ट हो तो उनका कोई क्लास छूटने ना पाए। Thank you my dear.